नमस्तार मैं हूँ डॉक्टर मनन गांदी और आज मैं आपको आयुर्वेदिक गरेलू उपचार सिर्व में दर्ध होना यानी हेडेक होने के लिए दूँगा हेडेक दो प्रकार से सामानी रूप से क्लासिफाई हम करते हैं पहला टाइप है अगर आपको यहां दबाने से दर्ध होता है यहां दबाने से दर्ध होता है तो आप टाइप वन हेडेक में अपने आपको देखिए और अगर आपको यहाँ पर दर्द नहीं होता तो अपने आपको टाइप 2 हैडेक में आप देखी अगर आपको टाइप 1 हैडेक की बिमारी है तो इस गरेलू उप्चाल से काफी हद तक आराम मिल सकता है सौंट पाउडर यानी अदरग को सुखाया हुआ पाउडर का पेश्ट बना दे पानी में मिला का इस पेश्ट को पूरे फोरहेड रीजिन पे यानी मस्टिश्क पे लगा दे और नाग के साइड पर यहाँ लगा दे दिन में दो बार लगाईए जब तक यह सूख न जाए एक बार सूख के निकलना चालू कर दे तो दो दीजे दिन में दो बार करने से आपका हेडेक बहुत कम हो जाएगा अगर आपको टाइप टू का हेडेक है तो मुनक का जिसको काला किश्मिश कहते है इसको रात को भिगो के रख दीजे कम से कम आठ से दस सुबह उठकर पानी पीजिए और मुनक का भी खा लीजिए इन घरेलू उपचारों से आपका सिर धर्द काफी हद तक कम हो जाएगा धन्यवाद